तो दोस्तों आज बनाएंगे पालक और बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। एकदम नए तरीके से बनाएंगे। बनाना बहुत आसान है और खाने में ये सब्जी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप भी एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। पालक की सब्जी आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट आपको ये सब्जी लगेगी। तो फिर चलिए देख लेते हैं ये कैसे बनानी है। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम पालक को अच्छे से साफ करके दो तीन बार अच्छे से इसको धो लिया है। तो पालक को हम काट लेंगे, बारीक बारीक काट लेंगे। ये देखिए मैंने इसको काट दिया है और इसमें हम आधी चम्मच नमक डाल के दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। नमक डालने से पालक का जो मॉइस्चर है वो रिलीज हो जाएगा और पालक श्रिंक होके आपको फिर ये कम लगेगी। दस मिनट के लिए इसको साइड में रखेंगे। तब तक लेते हैं ये मिक्सिंग जार और ये मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज काट लिए हैं, तो ये इस मिक्सिंग जार में डालेंगे और पाँच से सात इसमें ये लहसुन की कली डालेंगे, थोड़ा अदरक का टुकड़ा डालेंगे और इसमें दो हरी मिर्च ये मैं डाल देती हूँ। इन सारी चीज़ों को हम पीस लेंगे। तो ये देखिए इनको मैंने पीस लिया है, तो एक कटोरी में निकाल के इनको रख लेते हैं। और इसी जार में ये मैंने तीन चार टमाटर काट लिए हैं, छोटे साइज़ के थे, आप बड़े साइज़ के हों तो दो भी ले सकते हैं। ये इसमें डाल के इनका भी हम पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए टमाटर भी मैंने पीस लिए हैं और इनको भी एक कटोरी में निकाल के रख लेते हैं। अब पालक को रखे हुए भी दस मिनट हो गई हैं और ये देखिए ये पहले से काफ़ी कम आपको दिखाई दे रही होगी। इसको मैंने बीच में भी मिक्स कर दिया था, ऊपर नीचे कर दिया था और इसका मॉइस्चर अलग हो चुका है। इससे पानी देखिए रिलीज हो चुका है। अब ये जो पालक है इसको हम निचोड़ लेंगे और इसका ये पानी अलग कर देंगे। इसमें पानी रहेगा तो हमने ज़्यादा बेसन मिलाना पड़ेगा, इसलिए इसको अच्छे से निचोड़ के इसका पानी हम निकाल लेंगे। सारी पालक को इसी तरह निचोड़ लेंगे और ये जो पानी है इसको भी हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे क्योंकि पालक का पानी है बहुत ही हेल्दी होता है, तो ये फेंकना नहीं है। तो ये देखिए सारी पालक मैंने निचोड़ ली है और ये जो पानी बचा है इसको भी किसी कटोरी कप में निकाल के रख लेंगे, बाद में हम इसका यूज़ करेंगे। अब फिर से यही मिक्सिंग जार लेंगे और ये पालक इसमें डालेंगे। एक बार में सारी नहीं आएगी, ये मैंने छोटे वाला लिया है। और इसको बिना पानी डाले ही पीस लेंगे और बिना पानी डाले ना पीसे तो आप एक चम्मच पानी डाल के पीस लेना। ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है। बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाने की आवश्यकता नहीं है, इस तरह थोड़ा मोटा मोटा ही पीस लेंगे। तो इसको इस बड़े बर्तन में हम निकाल लेंगे। आप बड़े में ही निकालिए क्योंकि इसमें बाद में बेसन मिक्स करना है। और ये जो पालक बची हुई है इसको भी मिक्सिंग जार में डालेंगे और इसी तरह हम इसका भी पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए इसको भी मैंने पीस लिया है। तो सारी पालक को इस बर्तन में डाल लेते हैं।
अब ये जो प्याज हमने पीस के रखे हैं, इसमें से एक चम्मच हम ये पेस्ट इस पालक में मिला देंगे। इसमें अदरक, लहसुन, मिर्च सारी चीज़ें हैं। और अब इसमें थोड़े मसाले डाल लेते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे और आधी चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम कम मिर्च खाते हैं इसलिए मैं मिर्च नहीं डालूंगी, तो आप चाहें तो डाल सकते हैं। और ये मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम बेसन। थोड़ा थोड़ा करके डाल के मिला लीजिए, लेकिन इसमें बेसन थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। एक से डेढ़ कप आपका बेसन लगेगा। और बेसन डालने से बेसन चिपकता है हाथों पे, तो बाद में इसमें आप एक से दो चम्मच तेल डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये चिपकेगा नहीं। और ये देखिए, इसको मैंने इस तरह से टाइट गूंद लिया है। बाद में मैंने इसमें एक दो चम्मच तेल डाल दिया था ताकि ये हाथों पे ना चिपके। और लास्ट में हाथों को साफ करके तेल लगा के इस तरह अच्छे से इसको जैसे आटा गूंदते हैं ना, वैसा ही ये बन जाएगा। और ये देखिए, इस तरह से तैयार कर लेना है। अब इसकी एक लोई लेंगे, जैसे रोटी बनाने के लिए लेते हैं वैसे ही एक लोई ले लीजिए। और ये मैंने गेहूं का आटा लिया है, बेसन भी ले सकते हैं लेकिन बेसन ज़्यादा चिपकता है इसलिए गेहूं का आटा लिया है। और इसकी रोटी बेल लेंगे, जैसे रोटी बेलते हैं सेम वैसे ही बेल लेंगे। ज़्यादा मोटी नहीं रखनी है, थोड़ी पतली ही रखिएगा। और इसको हल्के हाथ से इस तरह से फोल्ड करेंगे, ज़्यादा टाइट फोल्ड नहीं कीजिएगा, हल्के हाथ से करेंगे तो ये बीच में से भी अच्छे से पक जाएगा। किनारे पर हम थोड़ा पानी लगा लेते हैं ताकि अच्छे से फोल्ड हो जाए। इस तरह से देखिए इसके हम रोल बना लेंगे। आप साइड से खुला रखना चाहें खुला भी रख सकते हैं और बंद करना चाहें तो बंद भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने बाद में जो दूसरे बनाए वो खुले ही रखे थे ताकि अंदर से भी अच्छे पक जाएं। तो ये देखिए, ये मैंने सारे रोल बना लिए हैं। इतने में हमारे ये सात रोल बन के तैयार हुए हैं। ज़्यादा मोटे मत बनाइएगा, पतले ही रखिएगा ताकि अच्छे से ये पक जाएं। अब आप चाहें तो इनको दो गिलास पानी उबाल के उसमें डाल के पाँच सात मिनट के लिए पानी में उबाल सकते हैं, या फिर इनको स्टीम भी कर सकते हैं। तो मैं इनको आज स्टीम करूंगी। तो स्टीम करने के लिए मैंने ये छलनी ली है। इस तरह की छलनी सबके घर में होती है, छलनी ना हो तो आप प्लेट ले लीजिए। और इसमें लगा देती हूँ मैं ये ओडी का eco bake non stick liner. और अगर आपके पास इस तरह की चीज़ ना हो तो आप छलनी को चिकना कर लीजिए। और ये सारे रोल हम इसमें सेट कर लेंगे। अब लेते हैं एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम थोड़ा दो तीन चम्मच तेल डाल लेंगे। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें एक तेज पत्ता डालेंगे और छोटा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। ये मैंने दो इलायची तोड़ के डाली है, छोटे वाली हैं। अगर आपके पास बड़े वाली इलायची हो तो वो डाल सकते हैं।
जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम आधी चम्मच जीरा डालेंगे,
दो पिंच इसमें हींग डालेंगे।
और कुछ सेकंड इनको पका लेंगे। जीरा जब चटक जाएगा तो ये जो प्याज अदरक लहसुन का हमने पेस्ट बना रखा है ये इसमें डाल देंगे। प्याज को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर हम पकाएंगे। जब इसका हल्का कलर चेंज हो जाएगा, पिंक कलर आ जाएगा, तब तक हम इसको भूनेंगे। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। तो अब ये जो टमाटर हमने पीस के रखे हैं ये भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे। अब साथ में ही हम इसमें मसाले भी डाल देंगे। आधी चम्मच नमक डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और आधी चम्मच ये मैंने किचन किंग मसाला डाला है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ग्रेवी को हमने अच्छे से पकाना है। ग्रेवी जितनी ज़्यादा अच्छी पका लेंगे सब्जी उतनी ही ज़्यादा अच्छी बन जाती है। तो पकाने के लिए हम इसमें पानी डाल देंगे। ये जो पालक वाला पानी है ना, ये इसमें डाल देंगे और ग्रेवी को हम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। जब तक ग्रेवी से तेल अलग नहीं हो जाता ना, तब तक ग्रेवी को पकाना होता है। तो इसमें मैंने थोड़ा पानी और डाल दिया है और अब हम एक पंथ दो काज करेंगे। ये जो ग्रेवी है इसको पकने में पाँच सात मिनट लगेंगी। साथ में ही हम जो रोल बनाए हैं उनको भी स्टीम कर लेंगे। इस छलनी को मैं रख देती हूँ कढ़ाई के ऊपर और ऊपर से ढक देंगे। एक दो मिनट फ्लेम को हाई रखेंगे, उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे ताकि रोल हमारे अच्छे से स्टीम हो जाए। और इनको स्टीम होते हुए अब लगभग सात से आठ मिनट हो गई हैं। तो अब देखिए ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और ये पहले से थोड़े फूल भी गए हैं। अब इनके बीच में थोड़ा स्पेस था पहले, वो नहीं है, तो इनको मैं निकाल दूंगी और थोड़ी देर ठंडा होने दूंगी। इनको मैंने ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया था। और ये देखिए ग्रेवी हमारी बिल्कुल भी नहीं जली है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, लेकिन अभी इससे तेल अलग नहीं हुआ है। इसको हम दो तीन मिनट और पकाएंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं और ढक देते हैं मीडियम फ्लेम करके। अच्छे से पक जाएगी, तब तक हमारे रोल भी ठंडे हो जाएंगे। तो ये देखिए रोल हमारे ठंडे हो चुके हैं। इनको मैंने फ्रिज में रख दिया था। इनको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। तो अब इनके हम पीस काट लेंगे। मैं एक एक इंच के पीस काट रही हूँ, छोटे ही काटिएगा ताकि अंदर तक अच्छे से पक जाए। और इस तरह बनाते हैं ना, हल्के हाथ से रोल करते हैं तो इस तरह दबाते हैं, इनके बीच में स्पेस बन जाता है और फिर ये बड़े आराम से अंदर तक पक जाते हैं। इनके अंदर भी ग्रेवी चली जाती है और फिर खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो ये देखिए ये मैंने सारे रोल काट लिए हैं। तो अब ग्रेवी को देख लेते हैं। ये देखिए ग्रेवी से तेल अलग हो गया है।
एक बार मिक्स करेंगे और अब इसमें पानी डाल देंगे। पानी मैं यहाँ डेढ़ गिलास डाल रही हूँ। इस सब्जी में ग्रेवी थोड़ी पतली ही रखनी होती है, आप चाहें दो गिलास भी डाल सकते हैं। मैंने बाद में आधा गिलास पानी और डाला था क्योंकि ये ठंडी होने के बाद थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। तो अभी मैंने यहाँ डेढ़ गिलास पानी डाला है। मिक्स करके इसको ढक देंगे और ग्रेवी में उबाल आने के बाद हम अपने जो हमने गट्टे बनाए हैं पालक के वो इसमें डालेंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है और ये गट्टे अब इसमें डाल देंगे। मैं यहाँ आधे ही डाल रही हूँ क्योंकि सब्जी ज़्यादा बन जाएगी, तो मैं इसमें ये आधे पीस डाल देती हूँ और आधे हम दूसरा स्नैक्स बनाएंगे। फ्राई करके भी खा सकते हैं या फिर तड़का लगा के भी खा सकते हैं। तो ये देखिए इसमें मैंने आधे डाल दिए हैं। अच्छे से इनको एक बार मिक्स कर देते हैं और अभी हम इनको सात से आठ मिनट और पकाएंगे। एक दो मिनट हाई फ्लेम पे पकाएंगे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट इनको और पकाएंगे। और ये देखिए सब्जी को मैंने सात आठ मिनट और पका लिया है। लास्ट में इस पे थोड़ा हरा धनिया डाल देते हैं और आधी चम्मच इस पे ये गरम मसाला डाल देते हैं। एक बार मिक्स करेंगे और इसको ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। और अब हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार है। गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप इसे रोटी के साथ, चपाती, नान के साथ, राइस के साथ खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। और जब इस तरह नए नए तरीके से सब्जी बना के बच्चों को देते हैं ना, तो जो बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते वो भी खा जाते हैं। बड़ी ही स्वादिष्ट आज की सब्जी बनी। दोस्तों आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.